के गुद्नुइंग वेलकम टू माय निव ब्लॉग तो आज का ब्लॉग में मेरे साथ है क्या ना मैं अपका क्या ना मैं आपका रिजवान इसका नाम रिजवान है यह जा रहा है दुकान का समानुमान लेने के लिए और जाहिए भाई ठीक है ठीक से साइकल चला के बंदा दुकान का समाल ले निकले और बाकी बने रहीएगा हमारे ब्लॉग के साथ आज का ब्लॉग बहुत ही महतपून होने वाला है क्योंकि आज जा रहा हूं मैं लॉंग ड्राइब पे इसलामपूर से भी आगे तो बने रहीएगा हमारे ब्लॉग के साथ गाइस अभी जो है इस्लामपूर के लिए हम लोग रेडी हो चुके हैं लोधन आगे पहुच गे लोधन पावर हाउस के पास है अभी और इस्लामपूर से थोड़ा आगे भी जाएंगे लोकेशन मैं आपको इसी वीडियो पर बता दूंगा आप लोगों तो बने रहीएगा हमारे ब्लोग के साथ यह देजिए लोधन का पावर हाउस है यह लोधन चौक थोड़ा पीछे है और यह लोधन का मेला लगा हुआ है यह दिखने ही रहा होगा आप लोगों को अभी हम लोग ब्लोग में हैं ब्लोग क्रॉस कर रहे हैं यह मनी बिटा है इस्कूल है मनी बिटा का है इस्कूल यह लोगों का इस्कूल तो गाइज यह है बंगलादेश बॉर्डर इसलामबुर्ग उसने के पहले यह बॉर्डर नुकता है बंगलादेश बॉर्डर कि यह सबक्रातेश यह संधबुर्ग छॉर्डर नॉक उता है बंगलादेश बॉर्डर को हम लोग इसलामपूर भूस चुके हैं काईज अभी हम लोग इसलामपूर का ओवर ब्रीज के नीचे से जा रहे हैं अभी है का इसलामपूर के जन्हों। क्याती तरदेरに विसमें एकिता हैं इसलामपूर कि य fossil दिदक तर विसमें नीचे से जल Sigए झाल झाल प्रब्राइब टारी लेका प्रणाफ प्रणाफ प्राइब सकती है अब जो है हम लोग राम गंज पहुंच चुके हैं इस्लाम पुरु प्रॉस करके अब हम लोग राम गंज से चाई वाई पिके निगल चुके हैं अब हम लोग कालागच पहुंच चुके हैं हम और हमारे भाई यह देख लीजिए आप लोग कालागच यह कालागच में हो रहा था क्या हो रहा था हमें भी पता नहीं लेकिन ऐसे लग रहा था कि कोई कुनेडी हो रहा है रहा है बब्द लोकूने में darn all the lone वन्थेश्ते शुट्छे होले लोख पहाने कााब इस जबी काला गस से हम लोग भेज़ पिटा पहुंच गिये हैं डारेक्टली भेज़ पिटा यहाँ पे थोड़ा सेविंग वुविंग हुगा फिर चलेंगे महमान काईज अभी जो है ब्रबिल्ला हम लोग पहुँच चुके हैं ब्रबिल्ला का यह बहुत बड़ा ब्रीज है ड्रम सब है यह देख लीज़े आप लोग यहाँ पे लोग पिकनिक भी मनाने के लिए आए हैं तीन चार ब्लो रोलो के हम लोग का साइट का ही है ठीक रीवारी साइट का हमें लोग के गाउं से मतलब उधर से रिलेटेड है है यह लोग पिकनिक बनाने आए हैं इदर मेरा भाई आगया के घूम रहे हैं कि अ जाल में पिकनिक बनाने ऐसे नहीं आते हैं कि यहां का सीन में मजा ही कुछ अलगा रहा है यहां पे लोग पिकनिक मनाने ऐसे नहीं आते हैं क्यांकि यहां पे मजा ही कुछ अलगा है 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 तो है गाइस अभी हम लोग मेमान से निकल चुके हैं जा रहे हैं फिर वापस घर और बने रहिएगा हमारे ब्लोग के साथ चलते चलते चले जाएंगे अगराज सफर हमारा महतबून रहा हम लोग इसलामपून रहा है के पांस पहुँच चुके हैं थोरी ही देरे में इसलामपूर पहुचने वाले हैं हम लोग और हाइवे में ही है हाइवे से जाना पड़ता है हाइवे से आना पड़ता है बहुत दूर है गाइस तक गया मैं बैट बैट के तक गया हुआ हुआ है हुआ है इसलामपूर पहुच चुके हैं हम लोग इसलामपूर अभी इसलामपूर प्रॉस कर रहे हैं हुआ है इसलामपूर मार्केट पूरा बंध है थोरा थोरा फुला हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 है जाय वाई पीके हम लोग इसलामपूर से निकल चुके हैं सीधा जाएंगे लोधन चौक लोधन में जाके रुकेंगे डायेक्ली ठंड बहुत कर रहा है और मोसम खराब होना चालू हो चुका है से इसलामपूर घुसने से पहले यह ब्रिज मिलता है निव ब्रिज बना अभी-अभी स्टार्ट हुआ है पुस दिन पहले काफी अच्छा ब्रिज जाने के टाइम इसके ऊपर से इधर से दे लोग अभी लोधन पॉच्च चुके हैं लोधन अभी क्रोस कर रहे है यह देख लीजिए लोधन में अभी पुरा दुकान खुला है लेकिन आज बहुत थक गिये हैं हम लोग मैं तो बैट बैट के थक गिया लेकिन भाई अभी तक नहीं थका बाइक चला के तो हे गाइस आज का सफर हम लोग का बहुत ही अच्छा रहा तो मैं घर आके पहुंच गया हूं और अभी खाना वाना खाने वाले हैं खाना उना खाके फिर सो जाएंगे और बोलिया भाई आप क्या बोलना चाहेंगे अभी नहीं इस पहले इस भूमल को बोलना थे बोली आसिप भाई कुछ बोलना चाहेंगे कि आप ठीक है चलते हैं हम का अभी अभी मेरे भाई भात काईगा मैं भी खांगे उसके तास में कुट्टागी में पहला करेंगे तब खांगा ये बात में आपको वीडियो में लाइक किजिए शेल किजिएगा सब्सक्राइब किजिएगा अपाउट